नमस्ते, मैं डॉक्टर ज्योति डुंगडुंग, सहायक प्राध्यापिका RAM LAKHAN SINGH YADAV COLLEGE Ranchi के बीए विषय राजनीति विज्ञान सेमेस्टर सिक्स के विद्यार्थियों के समक्ष paper contemporary issues in Indian politics CC fourteen chapter six Naxalism in India या भारत में नक्सलवाद के विषय में अपने विचारों को साझा करने के लिए उपस्थित हूँ। नक्सलवाद के विषय में आप सभी आए दिन सुनते या अखबारों में पढ़ते रहते हैं। तो आज हम नक्सलवाद की शुरुआत कहाँ से हुई, इसके उद्देश्य क्या थे, आज यह किस तरह अपने उद्देश्यों से भटक कर हिंसा का मार्ग अपना लिया है और भारत में कहाँ-कहाँ इसका गढ़ है, और अंत में हम नक्सलवाद को रोकने हेतु आवश्यक प्रयास करने की आवश्यकता के विषय में सुनेंगे। तो भारत में नक्सलवाद वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ या 1967 को पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग जिले के नक्सलबाड़ी नामक गांव में आर्थिक व सामाजिक विषमता, भूमि के असमान वितरण, सामंती शोषण, जुल्म, अन्याय और उत्पीड़न के खिलाफ तथा उचित मजदूरी की मांग को लेकर ऐतिहासिक किसान विद्रोह प्रस्फुटित हुआ, जिसके परिणाम स्वरूप भूस्वामियों के विरुद्ध भूमिहीन किसान, श्रमिक व बेरोजगार युवकों ने अपना आंदोलन आरंभ किया और इसे नेतृत्व प्रदान किया। सीपीएम सदस्य एवं जिला स्तरीय नेता चारू मजुमदार व कानू सान्याल ने तथा नक्सलबाड़ी क्षेत्र होने के कारण इस आंदोलन को नाम दिया गया नक्सलवाद एवं इस क्रांति को नाम दिया गया सर्वहारा की क्रांति। सर्वहारा की क्रांति एक सामाजिक क्रांति है जिसमें मजदूर वर्ग बुर्जुआ या पूंजीपति वर्ग को उखाड़ फेंकने का प्रयास करता है। सर्वहारा की क्रांति और सर्वहारा का नारा लगाने वाले नक्सली आंदोलन के तीन मुख्य उद्देश्य थे। पहला, खेत जोतने वाले को खेत का हक मिले। दूसरा, विदेशी पूंजी की ताकत समाप्त की जाए। तीसरा, वर्ग एवं जाति की के विरुद्ध संघर्ष हो। वास्तव में नक्सलबाड़ी विचार को सैद्धांतिक समर्थन अप्रैल उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में मिला, जब चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की नौवीं कांग्रेस संपन्न हुई।
जिसमें माओ के विचारों, जिनको मार्क्सिज्म व लेनिनिज्म की चरम सीमा कहा जाता है, का उपयोग करते हुए नक्सलबाड़ी नेता चारू मजुमदार ने घोषणा की थी कि चीन का चेयरमैन हमारा चेयरमैन है। इस प्रकार स्वतंत्र भारत के इतिहास में नक्सलबाड़ी का आंदोलन एकमात्र किसान एवं भूमिहीन वर्ग की जागृति का ही परिणाम नहीं था, बल्कि भारतीय समाज के क्रांतिकारी परिवर्तन हेतु कम्युनिस्ट क्रांतिकारियों ने चीन में संपन्न हुई कम्युनिस्ट क्रांति से सबक सीखे हुए मार्क्सवाद और लेनिनवाद के विचारों को अपना मुख्य बिंदु माना। मार्क्सवाद उत्पादन के साधनों पर सामाजिक स्वामित्व द्वारा वर्ग वर्गविहीन समाज की स्थापना करना चाहता था और लेनिनवाद, साम्राज्यवाद और सर्वहारा क्रांति के युग का मार्क्सवाद माने जाते थे। तो इन दोनों के विचारधारा को ही ये नक्सलवादी अपना मुख्य बिंदु मानते थे। सामंतवाद को समाप्त करने हेतु साम्यवाद का यह संघर्ष उस समय उग्र हुआ जब भूमिहीन किसान एवं उपेक्षित सामाजिक वर्ग ने इसका दामन थाम लिया। नक्सलवाद मूलतः मार्क्सवाद के वर्ग संघर्ष के सिद्धांत पर आधारित था, जिसके तहत शोषित, उपेक्षित एवं वंचित वर्ग अपनी शक्ति से पूंजीपतियों, जमींदारों, साहूकारों एवं शासकों को शिकार बनाते और शासक वर्ग की राजसत्ता को लूटना अपना अधिकार मानते हैं। नक्सलवादियों को इस अधिकार प्राप्त करने में जो बाधा पहुंचाता है उसे समाप्त कर देना चाहिए, तभी सर्वहारा तंत्र की स्थापना हो सकेगी, ऐसी उनकी धारणा थी। यद्यपि इसका वास्तविक उद्देश्य वर्ग भेद को समाप्त कर सामाजिक, राजनीतिक एवं आर्थिक समानता स्थापित करना था। इस तरह कहा जा सकता है कि नक्सलवाद एक विचारात्मक, राजनीतिक व आर्थिक संघर्ष था जो तत्कालीन शासक वर्ग की राजसत्ता को उखाड़ फेंकना चाहता था। ऐसे शासक वर्ग की राजसत्ता को जिसके मालिक देसी विदेशी पूंजीपति, भूस्वामी, ठेकेदार, दलाल और नौकरशाह हैं और जो बहुसंख्यक श्रमजीवी वर्ग पर शासन करते हैं, परंतु वर्तमान समय में वह सर्वहारा या शोषित वर्ग की क्रांति का नारा लगाने वाला नक्सलवादी आंदोलन अपने मूलभूत सिद्धांतों, उद्देश्यों व कार्य प्रणाली से भटक चुका है। वह यह अपनी हिंसक गतिविधियों से राष्ट्र की आंतरिक शांति, सुरक्षा एवं विकास के मार्ग में एक अवरोधक बन चुका है। वर्तमान में गरीब, दलित, शोषित आदिवासी, मजदूर और किसान ही नक्सलवाद के मुख्यतया अनुयायी हैं। पूर्व में इसके संघर्ष का प्रमुख उद्देश्य सत्ता में सहभागिता को सुनिश्चित करके समाजवाद पर आधारित समाजवाद पर आधारित समाज का निर्माण करना था, किंतु वर्तमान में इस उद्देश्य को प्राप्त करने की कार्य पद्धति में अति हिंसा शामिल है, जिससे वर्तमान परिदृश्य हिंसा, लूटपाट एवं अराजकता का हो गया है। नक्सलवादियों द्वारा अपनाए जा रहे साधनों को सफलता प्राप्त करने का सफल साधन भी नहीं कहा जा सकता है। सशस्त्र संघर्ष के माध्यम से राज्य सत्ता पर अधिकार करने के उद्देश्य एवं स्वयं समाज, राज्य व राष्ट्र के अस्तित्व के लिए घातक है। हिंसा भले ही एक हद तक कामयाब हो सकती है, लेकिन इस तरह के आतंक से राज्य व्यवस्था नहीं बदली जा सकती है। वंचितों या गरीबों के हितों की रक्षा के लिए बेहतर यही होगा कि नक्सली लोकतंत्र की सीमाओं में रहकर ही उन्हें संचालित करने का प्रयास करे, जो स्वयं उनके व राष्ट्र के हित में होगा। और जहाँ तक नक्सलवादी गुटों की प्रकृति का प्रश्न है, तो ना तो वे अलगाववादी हैं, ना ही आतंकवादी हैं और ना ही उन्हें उग्रवादियों की श्रेणी में रखा जा सकता है। घोषित तौर पर वे क्रांति करने निकले हैं, लेकिन वे स्वयं इस सवाल का जवाब नहीं दे सकते कि कुछ निर्दोष नौकरी पेशा लोगों की हत्या करके वे लोग कौन सी क्रांति कर लेंगे। इन्हें सोचना होगा कि वे जिन लोगों की हत्या कर रहे हैं, वे भी समाज के गरीब तबकों से ही आते हैं और अपने व अपने परिवार की रोजी रोटी के लिए नौकरी कर रहे हैं। जिन महिलाओं एवं बच्चों की हत्या नक्सलवादियों के हाथों में हो रही है, उन्होंने किसी का क्या बिगाड़ा है? इस प्रकार कहा जा सकता है कि नक्सलवादियों की नज़र में वह हर व्यक्ति दोषी है जो लोकतांत्रिक व्यवस्था में विश्वास रखता है। उसे यह नहीं भूलना चाहिए कि हिंसा के द्वारा ना तो क्रांति उत्पन्न की जा सकती है और ना ही अपने उद्देश्यों को प्राप्त किया जा सकता है।
पूर्व में इनकी एक विचारधारात्मक पृष्ठभूमि होती थी, जिसके तहत ये प्रायः किसी गैर आपराधिक संयुक्त लक्ष्य प्राप्ति हेतु ऐसे काम को अंजाम देते थे, परंतु समय के साथ सोच, विचार और संयुक्त लक्ष्य जैसी बातें आज महत्वहीन हो गई है। इन नक्सलवादी गुटों के लिए हिंसा और वर्चस्व एवं प्रतिशोधात्मक कार्यवाहियाँ ही प्रमुख हो गई है। कुछ नक्सलवादी संगठन तो पूरी तरह से ही माफिया गिरोहों में तब्दील हो गई है, जिनका एकमात्र उद्देश्य अराजकता पैदा करके धन कमाना होता है। नक्सलवादी नाम से आम तौर पर प्रचलित कम्युनिस्ट क्रांतिकारियों की इस धारा में दो भिन्न प्रवृत्तियाँ दिखाई देती है, जिसमें एक पीपुल्स वार ग्रुप के नाम से नक्सलवाद की अराजकतावादी धारा है, जिसका प्रसार आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, बिहार, झारखंड एवं उड़ीसा के आदिवासी बाहुल्य क्षेत्रों तक है, जबकि दूसरी प्रवृत्ति भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी यानी माले लिबरेशन को कहा जाता है, जो संसदीय व गैर संसदीय संघर्ष को अपना साधन मानती है। पीपुल्स वार ग्रुप का गठन तमिलनाडु के नक्सली नेता कोंडापल्ली सीतारमैया ने किया, जिसके तहत उन्होंने अपनी विचारधारा का प्रचार प्रसार करने व ग्रुप को सशक्त बनाने के लिए ग्रामीण क्षेत्रों में रैयत कुली संधाम तथा शहरों में रेडिकल स्टूडेंट यूनियन व रेडिकल यूथ लीग संगठन की स्थापना की। इसी तरह बिहार के नक्सली आंदोलन के प्रमुख घटक आईपीएफ, भाकपा, माले लिबरेशन, किसान महासभा, लालखंडी आंदोलन, माओवादी कम्युनिस्ट सेंटर, मजदूर किसान संग्राम समिति आदि रहे हैं, जो बनते और टूटते रहते हैं। इनकी मूल विचारधाराएं लगभग एक जैसी है। वर्तमान में बिहार और झारखंड में माओवादी कम्युनिस्ट सेंटर यानी एमसीसी, पीएलएफआई, भाकपा, मार्क्सवादी लेनिनवादी पीपुल्स वार ग्रुप आदि प्रमुख नक्सली संगठन है, जो अपनी गतिविधियों से राज्य को प्रभावित कर रहे हैं। आज वस्तु स्थिति यह है कि नक्सलवाद भारत के किसी एक राज्य की समस्या नहीं है, बल्कि यह देश के बहुत बड़े भूभाग पर अपने पांव पसार चुकी है। राज्य प्रशासन द्वारा अभूतपूर्व दमन दबाव एवं उत्पीड़न के बावजूद नक्सलवादी गतिविधियों का सिलसिला जारी है। अपनी अनेक भूलों के कारण नक्सलवाद अपने मूल स्थान पश्चिम बंगाल में तो नहीं पनप सका, किंतु आज यह उन राज्यों में सशक्त रूप में उभरा है जहां नक्सलवादियों के छिपने एवं कूट योजना बनाने हेतु जंगल व घाटी क्षेत्र विशेष रूप से उपलब्ध है। राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए आंतरिक खतरा बन चुकी नक्सलवादी समस्या से छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, मध्य प्रदेश व महाराष्ट्र तो ग्रसित है ही, किंतु इसकी आंच से केरल, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, कर्नाटक तथा पश्चिम बंगाल भी अछूते नहीं है। इनकी हिंसात्मक गतिविधियों पर यदि दृष्टिकोण डाला जाए तो ज्ञात होता है कि अगस्त 2006 तक नक्सली उग्रवादी हिंसा में 115 सुरक्षाकर्मी और 401 नागरिक मारे गए, जबकि वर्ष 2007 में 236 पुलिसकर्मी और तीन नागरिक नक्सलवादी हिंसा के शिकार हुए। आज देश के 15 राज्यों के 170 जिले नक्सली हिंसा से प्रभावित हैं। इसकी भयंकर क्रूरता एवं हिंसा को देखते हुए लगता है कि देश की शांति, सुरक्षा एवं विकास के लिए यह बहुत बड़ा खतरा बन चुका है और इसकी तीव्रता निरंतर बढ़ती ही जा रही है। छत्तीसगढ़ में जुलाई 2009 के मध्य में हुए नक्सली हमले कई वजहों से गंभीर आत्मचिंतन और तैयारी की मांग करते हैं। नक्सलियों ने राजनांदगांव के मानपुर जिले में न सिर्फ तीन अलग अलग जगहों पर घात लगाकर हमले किए, बल्कि राज्य में पहली बार एक आईपीएस अधिकारी को मौत के घाट उतार दिया गया। आज नक्सली लगभग आधे देश में कानून व्यवस्था को चुनौती देने की न सिर्फ ताकत रखते हैं, बल्कि समय समय पर इसका परिचय भी देते हैं। अब हम देश में अब तक हुए नक्सली हमलों के आंकड़ों को थोड़ा जान लेते हैं। पिछले दस साल में देश में 1150 सुरक्षाकर्मी नक्सल विरोधी अभियान में शहीद हुए हैं। गृह मंत्रालय के मुताबिक देश के 11 राज्यों के 90 जिलों में नक्सल, नक्सलियों का रेड कॉरिडोर फैला हुआ है।
मतलब नक्सलवाद की चपेट में ये जिले हैं। केंद्र और राज्य सरकारों के प्रयासों की वजह से पिछले दस सालों में देश भर में जवानों की शहादत में काफ़ी कमी आई है, लेकिन अभी भी दंतेवाड़ा जो कि छत्तीसगढ़ में और गढ़चिरौली जो महाराष्ट्र में है, ऐसी जगहें हैं जो नक्सलियों का गढ़ बनी हुई है। उधर सरकार ने संकल्प लिया है कि 2023 तक भारत से नक्सलियों का खत्मा कर दिया जाएगा। वर्ष 2010 में ग्यारह सौ चौरानबे लोग मारे गए। 2011 में 606 लोग मारे गए। इसी तरह से वर्ष 2012 में तीन सौ चौहत्तर, 2013 में 418, 2014 में तीन सौ उनचास सॉरी तीन सौ उनचास, दो हज़ार पंद्रह में तीन सौ पचपन, दो हज़ार सोलह में दो सौ दो हज़ार सोलह में चार सौ बत्तीस, दो हज़ार सत्रह में तीन सौ पैंतीस, दो हज़ार अठारह में चार सौ बारह, वही अप्रैल 2019 तक करीब बानबे लोग मारे जा चुके थे नक्सली हमले से। इस तरह इन आंकड़ों को देखते हुए कहा जा सकता है कि दिन प्रतिदिन नक्सली आतंकवादी अपने कारनामों से सरकार को खुली चुनौती दे रहे हैं। विडम्बना यह है कि इसके जवाब में केंद्र या राज्यों की कोई दूरदर्शी रणनीति नहीं है। छत्तीसगढ़ की रमन सरकार ने नक्सलियों के खत्मे के लिए सलवा जुडुम अभियान शुरू किया था, लेकिन मानवाधिकार आयोग के हस्तक्षेप के कारण इस अभियान को बंद करना पड़ा। 12 जुलाई 2009 को हुए नक्सली हमले के बाद मुख्यमंत्री रमन सिंह ने निर्णायक कार्रवाई करने की जरूरत तो बताई, लेकिन वह होगी किस तरह? केवल पुलिस बल इस समस्या का समाधान नहीं कर सकता। इस नक्सलवादियों से निपटने व इनका नेटवर्क ध्वस्त करने हेतु आवश्यक है पुलिस बल के साथ साथ प्रशिक्षित विशेष बल एवं समुचित रणनीति की। हालाँकि कानून व्यवस्था राज्य का मामला है, लेकिन नक्सलवाद की भीषण चुनौती को देखते हुए अब केंद्रीय स्तर से भी इस राष्ट्रव्यापी समस्या के समाधान हेतु राष्ट्र स्तरीय नीति की आवश्यकता है। जब प्रधानमंत्री नक्सलवाद को एक बड़ा खतरा मानते हैं, तब आवश्यक है कि इसे निपटने की अचूक तैयारी की जाए। अभी तो नक्सलवाद पीड़ित राज्य इसका मुकाबला अपने स्तर पर ही कर रहे हैं। कई बार तो इन्हें पड़ोसी राज्य से ही सहयोग नहीं मिलता। इस तरह क्या उम्मीद करें कि अब नक्सलवाद के खिलाफ एक समन्वित लड़ाई छेड़ी जाएगी।
इस तरह सर्वहारा की क्रांति और सर्वहारा की सत्ता हिंसा हिंसा में खो सी गई है। रक्तपात करके सर्वहारा वर्ग को सत्ता दिलाने का स्वप्न तो पूरा नहीं हो सका, किंतु आज देश के सत्रह राज्यों में नक्सलवाद का आतंक अवश्य फैल गया है। इस तरह इस नक्सलवाद के जैसे समस्या के समाधान हेतु संतुलित तरीके से प्रयास करने की आवश्यकता है। इसके लिए ज़रूरी है ये समाधान है या इसके रोक, इसको रोकने के लिए जो प्रयास किए जा सकते हैं वे हैं, पहला, संबंधित समन्वित राज्य प्रशासन भूमि सुधार को सत्यनिष्ठा से लागू करे। दूसरा, सामाजिक विषमता दूर करे। तीसरा, कल्याणकारी योजनाओं का लाभ भी उन सभी लोगों को प्राप्त कराएं जो उसके असली हकदार हों। चौथा, युवाओं को रोजगार के अवसर प्रदान करें। पांचवा, शिक्षा व्यवस्था में सुधार हो, अर्थात रोजगार परक शिक्षा की व्यवस्था होनी चाहिए। नक्सलवाद आज इस कारण जिंदा है क्योंकि हमारे समाज में असंतोष व विक्षोभ के कारण बने हुए हैं। जब तक भूख, उत्पीड़न, दबाव, दहशत, पीड़ा एवं वंचित आबादी रहेगी, तब तक असंतोष और अराजकता नक्सलवाद जैसे आंदोलनों को जन्म देती रहेंगी। अर्थात कहा जा सकता है कि नक्सलवाद वही पनपता है जहाँ सामाजिक स्तर के मतभेद गहरे होते हैं, मतलब जहाँ पे सामाजिक भेदभाव होता है। इस सामाजिक समस्या के समाधान के लिए सामाजिक, आर्थिक व राजनीतिक आदि सभी महत्वपूर्ण पहलुओं की समग्र रूप से विचार होनी चाहिए। व्यवस्था में बदलाव समझाने का कार्य एवं जरूरत पड़ने पर सशस्त्र कार्यवाही समन्वित एवं संतुलित रूप से करके ही नक्सलवाद को काबू किया जा सकता है, जिसकी आज अति आवश्यकता है। अतः नक्सलवाद को समाप्त करने के लिए कर्ता और विकास मार्ग को प्राथमिकता दी जाए। धन्यवाद।